दोस्तों आज एक कमाल का पैटर्न आपके लिए लेकर आया हूं। देखो यहां पर क्या लिखा है, लिपट कर, झपट कर, झटक कर, लटक कर, उछल कर, अकड़ कर, खुलकर, छिपकर, संभल कर, संभाल कर। अब इन सब की english आपको आसानी से कहीं पर नहीं मिलेगी और एक प्लेटफॉर्म पर एक साथ इम्पॉसिबल, बट आज पॉसिबल करके दिखाऊंगा। इन सब के english बताता हूं, एक एक एग्जांपल लेता हूं, कमाल की english हो जाएगी आपकी। शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं लिपट कर। देखिए वो लिपट कर मुझसे रोने लगी, मैं लिपट कर उससे बहुत रोया, ठीक है, उसने मुझसे मुझसे मुझे लिपट कर घूसे घूसे मार दिए। अब इसे कैसे बोलेंगे लिपट कर? सो इसके लिए आप बहुत सिंपल वर्ड यूज कर सकते हैं और वो है हग्ड मी। अब देखिए अगर ये बना बनाया तैयार है, इसे आप किसी भी सेंटेंस में यूज कर सकते हैं। जैसे आ, वो मुझसे लिपट कर रोने लगा, वो मुझसे लिपट कर जो है क्या नाम है आ, मुझे पीटने लगा, हग्ड मी। अब मे, मेरे लिए बात होगी तो मी लगाऊंगा, किसी और के लिए होगी तो हिम हर का यूज कर सकते हैं। जैसे एक एग्जांपल देखिए, वह ध्यान से देखिएगा, वह मुझसे लिपट कर लिपट कर रोने लगी, रोने लगी, ठीक है। तो यहां पे she hugged मी, देखिए अभी पीछे हमने क्या क्या देखा था, हग्ड मी, है ना, तो ये है लिपट कर। She hugged me and started crying, and started crying या वीपिंग भी कर सकते हैं, स्टार्टेड वीपिंग, और उसने रोना शुरू कर दिया। तो इस तरह से सेंटेंसेस में हम इसका यूज करेंगे। बाकी क्लिंग का मतलब भी होता है चिपटना, और भी वर्ड होते हैं, लेकिन एक जेन्युइन तरीके से हम इसे यूज कर सकते हैं। चलिए हग्ड मी लिपट कर या मुझसे लिपट कर। अगला वाला देखिए, झपट कर। भाई उसने झपट कर सारे पैसे ले लिए, वो तो झपट के वहां से कूद पड़ा। अरे जैसी सेल लग रही थी ना, वो तो झपट कर उसने सारी जो है चीजें खरीद ली। अब इसे english में कैसे बोलेंगे झपट कर? सुनिए, झपट कर इसे english में बोलेंगे by leaps and bounds, by leaps and bounds. इसका मतलब होता है झपट कर। वैसे ये एक इडियम है, इसका मतलब ये भी होता है दिन दुगनी रात चौगनी, इसका मतलब ये भी होता है बहुत तेजी से, इसका मतलब ये भी होता है रैपिडली, फटाफट, ये सारे इसके मतलब होते हैं। और झपट कर भी इसका मतलब होता है जैसे उसने झपट कर जो है क्या नाम है पैसे ले लिए। सो लीप्स एंड बाउंड्स, चलिए बना लेते हैं। ही टुक मनी, ही, अब यहां पे मैं सेंटेंस बना लेता हूं पहले, ही टुक ऑल मनी, उन्हें सारे पैसे ले लिए। कैसे ले लिए? झपट कर। तो कैसे बनाएंगे? बाय लीव्स, जैसे कि अभी पीछे लिखा था, एंड बाउंड्स, एंड बाउंड्स, ये लीजिए लीव्स एंड बाउंड्स हो गया, लीजिए, ठीक है। तो यहां पे तेजी से झपट कर, या फिर ऐसे भी कह सकते हो दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की कर रहा है, ही is progressing या he is getting progress by leaps and bounds, तो तेजी से, ये सारे मतलब होते हैं। दोस्तों अगला वाला है झटक कर। अरे मेरा हाथ झटक कर चला गया, वो उसने मुझे झटक कर धक्का दे दिया, यही बनाएंगे अभी। चलो झटक कर, झटक झपट कर हो गया। आप झटक कर की english सुनेंगे। झटक कर को हम अंग्रेजी में कहेंगे जर्कली।
जर्कली। देखिए वैसे तो ये गाली के रूप में प्रयोग किया जाता है, लेकिन झटक कर ये भी मतलब ये एक रूड व्यवहार हो गया, यानी किसी को रूड तरीके से करना, nobody is calling, don't worry, rude तरीके से किसी को जो है व्यवहार करना। तो यहां पे भी हम जर्कली का प्रयोग कर सकते हैं। जैसे उसने मुझे झटक कर धक्का दे दिया, पहले तो झटका और धक्का दे दिया, मैंने उसका हाथ पकड़ रखा था, हाथ झटका धक्का दे दिया। सो कैसे बनाएंगे, ही, ही उसने, he pushed me, he pushed me, उसने मुझे धक्का दे दिया। अब कैसे धक्का दे दिया, झटक कर, तो यही वाला वर्ड यूज करेंगे हम, जर्कली, ठीक है ना। ये लीजिए हो गया भाई साहब, क्या वर्ड है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट वाला दोस्तों देखते हैं, अगला वाला बनाएंगे मेरे साथ। अगला वाला आता है लटक कर, भाई साहब पूरे रास्ते लटक कर आया वो, भाई लटक कर जाएगा। तुम ट्रेन में लटक के जाओगे क्या भाई, ऑटो से लटक कर मत आएगा, लटक कर, लटक के कैसे भी आप बोल लीजिए। इसे हम english में बोलेंगे बाय हैंगिंग, बाय हैंगिंग। जैसे वो दिल्ली तक लटक कर आया, ये बनाएंगे ऐसा, टिकट के पैसे नहीं थे उसके पास, वो दिल्ली तक लटक कर आया है। He came, he came up to Delhi, Delhi तक, है ना। He came to Delhi या दिल्ली आया, ही केम टू दिल्ली, कैसे आया, बाय हैंगिंग, हैंग करते हुए, बाय हैंगिंग, ये लीजिए हो गया। He came to Delhi by hanging, इस तरह से लटक कर मत जो है क्या नाम है, लट, वो वह लटक कर जा रहा था, he was going by hanging. अब आ जाता बाय हैंगिंग के बाद दोस्तों अगला वाला आ जाता है उछल कर, वो उछल कर वहां चढ़ गया, वो उछल कर वहां बैठ गया, उछल कर चिड़िया डाल पर बैठ गई, अरे उछल कर कुर्सी पर बैठ जाओ। ये कैसे यूज होगा, इसे बनाने के लिए आप सिंपली कह सकते हैं उछल कर, कैसे, with a jump, with a jump. जैसे वह उछल कर कुर्सी पर बैठ गया, पलंग पर बैठ गया, ये वाला बता बताते हैं, वह उछल कर पलंग पर बैठ गया, तो कैसे बनाएंगे, ही सेट, ये तो हो गया, क्या हो गया, वह बैठ गया, he sat on the bed, on the bed, यानी वह बेड पर बैठ गया। अब कैसे बैठ गया, उछल कर, तो क्या यूज करेंगे, विद अ जंप, तो यहां पे हम लिख देंगे विद अ जंप, ये लीजिए हो गया। सो देखिए कितनी आसानी से हमने बना लिया दोस्तों। नेक्स्ट वाला निकालेंगे अगला, अगला आता है अकड़ कर, ज्यादा अकड़ कर मत चला करो यार, तुम इतना अकड़ के बात क्यों करते हो भाई, वो तो अकड़ के ही जो है क्या नाम है हमसे मिलता है। तो ये भी वर्ड बहुत ज्यादा प्रचलित है, अकड़ कर। हाउ टू यूज, कैसे बनाएंगे इस english में, इसे हम english में बोल सकते हैं स्ट्रिक्टली, स्ट्रिक्टली, स्ट्रिक्ट होकर, बहुत ज्यादा तन करे, स्ट्रिक्टली। जैसे वह अकड़ कर बात कर रहा था इसलिए मैंने उसे पीट दिया, वह अकड़कर बात कर रहा था, तो कैसे हो जाएगा, वह अकड़कर बात कर रहा था, he was talking, he was talking, ये हो गया ही वाज टॉकिंग। अब कैसे बात कर रहा था, स्ट्रिक्टली बात कर रहा था। लीजिए स्ट्रिक्टली का मतलब, अब आप सोचेंगे स्ट्रिक्टली का मतलब तो होता है ना बहुत ज्यादा मतलब गुस्से में या स्ट्रिक्ट तरीके टीचर वीचर बात करते हैं। हाँ जी वो भी होता है, और अकड़ना भी होता है, यानी रौब, किसी के साथ रौब झाड़ना, सो रौब से बात करना, तो वही चीज होती है दोस्तों स्ट्रिक्टली। चलिए अगला वाला दोस्तों लेते हैं खुलकर। यार खुलकर बात करो, खुलकर बताओ क्या बात है भाई, खुलकर हंसा करो, खुलकर जियो। अब इसे कैसे बोलेंगे? इसे बोलने के लिए सिंपली आप बोल सकते हैं ओपनली। बहुत आसान है बच्चों ये, तो मुझे लगता है शायद ये बड़ा ही आसान रहेगा आपके लिए, ओपनली। जैसे जिंदगी खुलकर जियो, देख लो बेटा तुझसे करो ध्यान से मेरा थोड़ा देख, जिंदगी खुल के जियो, तो जिंदगी live your life, live your life, ये तो हो गया जिंदगी जियो कैसे, ओपनली, ये लो ये खुलकर हो गया, लिव your life openly, खुलकर जिंदगी जियो, मुझसे खुलकर बात करो, ओपनली बात करो मुझसे, तो यहां पे आप ओपनली का प्रयोग कर सकते हैं। अगला वाला दोस्तों देखेंगे, नेक्स्ट वाला आता है छिपकर, छुपकर। यार वो तो बड़ा छिप छिपा के आ रहा था भाई, छुपकर आ रहा था, छुपकर बैठा है वो भाई, छुपकर वहां पर जो है क्या नाम चला गया वो। ये भी हम यूज करते हैं, तो कैसे बोलेंगे छिपकर या छुपकर? इसे हम अंग्रेजी में बोलेंगे छिपकर या छुपकर को सीक्रेटली, सीक्रेटली, ठीक है। इस पे जैसे सेंटेंस आप बना सकते हैं, वो यहां छुपकर आया, वो यहां छुपकर आया, तो कैसे बोल सकते हैं? He simple, he came here, he came here, यानी कि वह यहां आया। अब कैसे आया? सीक्रेटली आया। सो सिंपली देखेंगे सीक्रेटली यानी कि छुपकर, तो बना लेंगे इसको ही केम here secretly, ये लीजिए बना लिया, ही केम here secretly यानी सीक्रेट तरीके से छिप कर आया। दोस्तों इसके बाद अगला वाला आ जाता है संभल कर। संभल कर चलो यार, संभल के बोला करो, आजकल संभल के जाया करो कहीं भी सुनसान रास्तों पे, संभल कर। इसे english में कैसे बोलेंगे? इसे अंग्रेजी में हम बोलेंगे केयरफुली, केयरफुली। संभल कर जाना, संभल कर कार चलाना, संभल कर बैठो यार, संभल कर बैठो। तो कैसे? सिंपल, सबसे पहले लिख देंगे सिट, अब वही संभल कर, केयरफुली है ना, सिट केयरफुली, लो जी हो गया, संभल कर बैठो, सिट केयरफुली। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, अगला वाला देखेंगे सारे बच्चे केयरफुली। अगला वाला आता है संभाल कर। अब देखिए फर्क देखिए, संभल कर, संभाल कर, संभल कर, संभल कर बैठो, संभल कर जाओ, संभल कर चलो, संभाल कर, संभाल कर रखना, इसे, इस बात को संभाल कर ले जाना, इस सामान को संभाल कर ले जाना, इसे संभाल कर अपनी गोद में रख लो, तो संभाल कर ये अलग चीज है भाई। अभी लास्ट में होमवर्क भी है आपके लिए, होमवर्क जरूर करके जाना। तो चलिए संभाल कर देखिए, इसे बोलेंगे हैंडलिंग, हैंडलिंग, ठीक है। अब देखिए यहां पे हैंडलिंग यानी किस चीज को पकड़ना और संभाल कर पकड़ना या संभाल कर रखना हैंडलिंग कहलाता है। जैसे मैं मोबाइल को संभाल कर रखे हुए हूं, अब ध्यान दीजिएगा इस सेंटेंस पे, जैसे मैं चाबियां, चाबियां कर लेते हैं, चाबियां संभाल कर, या मैंने चाबियां, मैंने कर देते हैं, छोटा हो जाएगा, संभाल रखी हैं, संभाल रखी हैं, मैंने चाबियां संभाल रखी है, टेंशन मतलब मेरे पास से कहीं नहीं खोएंगी। तो यहां पे संभालना और संभाल कर रखना दोनों एक ही चीज है। I am, I am handling the keys, I am handling the keys. लीजिए, मैं चाबियां हैंडल कर रहा हूं यानी संभाल रहा हूं। तो किसी भी चीज को केयरफुली रखना, संभालना, हैंडलिंग होता है। अभी आपके लिए एक होमवर्क दूंगा, लेकिन उससे पहले चार्ट जरा गौर से देख लीजिए, क्योंकि इसी में से आपको होमवर्क मिलने वाला है। जो लोग यहां तक आ गए बहुत ज्यादा जीनियस है। बच्चों देखिए, इस वक्त आपको अपनी स्क्रीन पर कुछ सेंटेंसेस नजर आ रहे होंगे, इन सभी की english ट्रांसलेशन आपको करनी है। ये वही है जो मैंने अभी आज आपको सिखाया, उसी में से बनाना। इसके english कमेंट सेक्शन में जरूर बनाना। और Sartaz Classes YouTube channel India का सबसे ज्यादा मेंबरशिप वाला यूट्यूब चैनल है, सबसे ज्यादा पेड मेंबर्स हमारे हैं। तो मेरा सौभाग्य है कि आप हमारे इस चैनल, हमारे फेसबुक पेज के जो है एक पार्ट है, एक हिस्सा है। इसकी english बनाइएगा जरूर। दोस्तों मेरी किताब जो कि पॉपुलर है पूरे हिंदुस्तान में, पूरे इंडिया में, घर बैठे आप कहीं पर भी ऑर्डर कर सकते हैं। किसी वेबसाइट से ऑर्डर मत कीजिएगा सिवाय अमेजॉन और फ्लिपकार्ट के, क्योंकि यही दो वेबसाइट ट्रस्टेड है। ये कवर पेज है, इसको पहचान लीजिए, इसका लिंक video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या डायरेक्टली अमेजॉन खोलिए, फ्लिपकार्ट खोलिए, मेरा नाम डालिए Sartaz sir, Sartaz classes, Sartaz sir की क्लास, सरताज सर की बुक, कुछ भी आपको ये किताब मिल जाएगी। और जो बेसिक अपनी अच्छी करना चाहते हैं, जिनको english बहुत अच्छी नहीं आती, सिर्फ बेसिक सही करना चाहते हैं, वो ये कोर्स खरीद सकते हैं। ग्रामर वाला एप्लीकेशन पर मिल जाएगा, दोनों का लिंक video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। दोस्तों अपना ध्यान रखिएगा और ये video सबके साथ सर्कुलेट कर दीजिएगा, फैला दीजिएगा सब में, और जाते जाते एक प्यारा सा लाइक देकर जाना।